नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS Studies पे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे General Knowledge या फिर General Science के ऊपर। आप सबको पता ही है कि हमने 3000 क्वेश्चंस की एक सीरीज स्टार्ट करी है, जिसका कि तीसरा पार्ट जो है हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। इस वीडियो में हमने टोटल 30 क्वेश्चंस लिए हैं, जो कि सभी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, काफ़ी बार पहले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो ये जो वीडियो होगी काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी आपके एग्जाम के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट कर लेते हैं हम अपनी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, the headquarter of Consumers International is located at. तो कंज्यूमर्स इंटरनेशनल जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लंदन। तो लंदन जो है वहां पे लोकेटेड है हेडक्वार्टर कंज्यूमर्स इंटरनेशनल का। तो ये आपको याद रखना है। हेडक्वार्टर्स के ऊपर भी काफी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस रहेंगी उन सभी के हेडक्वार्टर और उनके जो डायरेक्टर हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following lake is a salt water lake? तो दोस्तों, आपको जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें से कौन सा एक सॉल्ट वाटर लेक है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सांभर लेक। तो सांभर लेक जो है ये एक सॉल्ट वाटर लेक है। बाकी तीनों लेक जो हैं, दाल लेक हो गया, वुलर लेक हो गया और चिल्का लेक हो गया, ये तीनों सॉल्ट वाटर लेक नहीं है। सिर्फ सांभर लेक जो है ये एक सॉल्ट वाटर लेक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who is the current chairman of the Telecom Regulatory Authority of India? तो Telecom Regulatory Authority of India जो है उसके करंट चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राम सेवक शर्मा। तो राम सेवक शर्मा जो हैं ये करंट चेयरमैन है Telecom Regulatory Authority of India के। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Indira Sagar dam located in Madhya Pradesh is built on which of the following river? तो दोस्तों, इंदिरा सागर डैम जो है जो कि लोकेटेड है मध्य प्रदेश स्टेट में, वो कौन सी रिवर के ऊपर बना हुआ है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नर्मदा रिवर। तो नर्मदा रिवर जो है उसके अक्रॉस बना हुआ है इंदिरा सागर डैम। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which of the following helps in blood clotting? तो दोस्तों, ब्लड क्लॉटिंग में इनमें से कौन सा विटामिन है या फिर एसिड है जो कि हेल्प करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन के। विटामिन के जो होता है ये हेल्प करता है ब्लड क्लॉटिंग में। The International Shooting Sports Federation is headquartered at. तो दोस्तों, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा म्यूनिच, जर्मनी। तो म्यूनिच जो जगह है जर्मनी में, वहां पे लोकेटेड है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन का headquarter.
Which of the following is the river island of Brahmaputra? तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र जो रिवर है उस पर कौन सा रिवर आइलैंड बना हुआ है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मजूली आइलैंड। मजूली आइलैंड जो है ये कहाँ लोकेटेड है? तो जो ब्रह्मपुत्र रिवर है उस पर लोकेटेड है मजूली आइलैंड। तो ये जो है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, काफी बार एग्जाम्स में रिपीट हो चुका है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारे। Lezim is a widely perform tribal dance form of which state? तो लेजिम जो है जो कि एक ट्राइबल डांस फॉर्म है वो कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र स्टेट जो है उसकी एक काफी फेमस ट्राइबल डांस फॉर्म है जो कि रहेगी लेजिम। डांस फॉर्म्स के ऊपर भी काफी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये जो क्वेश्चन होगा ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। और जो बाकी डांस फॉर्म्स हैं स्टेट से रिलेटेड आपको उनके बारे में भी पता होना चाहिए, इनमें से कोई भी आपके एग्जाम में आ सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which instrument is used for detecting electric current? कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि यूज करा जाता है डिटेक्ट करने के लिए इलेक्ट्रिक करंट को? तो हमारा आंसर हो जाएगा गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर जो होता है ये एक इंस्ट्रूमेंट होता है या फिर गैल्वेनोमीटर वो हम कह सकते हैं एक डिवाइस होती है जिसकी मदद से हम डिटेक्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रिक करंट को। Gwalior is located along the bank of which river? तो ग्वालियर जो है ये कौन सी रिवर के अक्रॉस सिचुएटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चंबल। चंबल रिवर जो है उसके अराउंड सिचुएटेड है ग्वालियर सिटी, तो ये भी आपको याद रखना है। Mount Harriet National Park is situated in which place? तो माउंट हेरियट नेशनल पार्क जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में लोकेटेड है या फिर यूनियन टेरिटरी में? तो हमारा आंसर हो जाएगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है जो कि एक यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, वहां पे लोकेटेड है माउंट हेरियट नेशनल पार्क। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, जरूर याद रखना है आपको। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The Barna dam is located in which state? तो बरना डैम जो है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्टेट जो है वहां पे लोकेटेड है Barna dam. The global economic prospect report is issued by, तो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट जो होती है ये किसके द्वारा इशू करी जाती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक जो होता है ये जारी करता है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट को। तो ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारे। Panthi dance is the most popular folk dance form of which state? तो पंथी डांस जो है ये जो कि एक मोस्ट पॉपुलर फोक डांस है, तो ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जो स्टेट है उससे रिलेटेड है पंथी डांस फॉर्म, जो कि एक पॉपुलर फोक डांस है छत्तीसगढ़ स्टेट की। तो ये भी आपको याद रखना है।
The International Boxing Association A I B A is located at. तो दोस्तों इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉसेन स्विट्जरलैंड। तो लॉसेन जो जगह है स्विट्जरलैंड में, वहां पे हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का। Govind Ballabh Pant Sagar is a man made reservoir situated in. तो गोविंद बल्लभ पंत सागर रिजर्वर जो है, जो कि एक मैन मेड रिजर्वर है, ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश स्टेट जो है यहाँ पे लोकेटेड है या फिर सिचुएटेड है गोविंद बल्लभ पंत सागर रिजर्वर, जो कि एक मैन मेड रिजर्वर है। तो ये आपको याद रखना है। आपको एग्जाम में ऑप्शंस मिल जाएंगे और आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा एक मैन मेड रिजर्वर है, तो आपका आंसर होगा गोविंद बल्लभ पंत सागर रिजर्वर। तो ये भी क्वेश्चन काफी बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Chief Election Commissioner of India can be removed from the office by. तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है इंडिया का, उसको हटाने के लिए कौन हटा सकता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट। तो दोनों हाउसेज जो होते हैं पार्लियामेंट के, लोकसभा और राज्यसभा, सिर्फ वही हटा सकते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इंडिया के। तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The Jharsuguda thermal power plant is located in which state? तो झारसुगुड़ा थर्मल पावर प्लांट जो है ये कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा स्टेट जो है वहां पे लोकेटेड है Jharsuguda thermal power plant. Which ministry has developed the Umang app? तो उमंग ऐप जो है ये डेवलप कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा करी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मिनिस्ट्री जो है इंडिया की, उन्होंने डेवलप करा है उमंग ऐप को। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, याद रखना है आपको। Ace Against Odd is the biography of. तो एस अगेंस्ट ऑड जो है ये किसकी बायोग्राफी है? तो ये बुक जो है इंपॉर्टेंट बुक रहती है। तो ये किसकी बायोग्राफी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सानिया मिर्जा। तो सानिया मिर्जा जो है, जो कि एक इंडिया की फेमस टेनिस प्लेयर हैं, उनकी बायोग्राफी है एस अगेंस्ट ऑड। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The Export Import Bank of India was founded in which year? तो Export Import Bank of India जो है ये कब फाउंड हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1982 में। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक जो है इंडिया का, ये कब स्टैब्लिश हुआ था? तो ये हुआ था 1982 में, जिसको कि एग्जिम बैंक के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको याद रखना है, ईयर जो है ये भी इंपॉर्टेंट रहते हैं।
The headquarter of International Union of Pure and Applied Chemistry is located at. तो International Union of Pure and Applied Chemistry जो है, इसका जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ज्यूरिच स्विट्जरलैंड। तो ज्यूरिच जो जगह है स्विट्जरलैंड में, वहां पे लोकेटेड है headquarter International Union of Pure and Applied Chemistry का। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। ऑर्गेनाइजेशन जितनी भी इंपॉर्टेंट रहेंगी सबके हेडक्वार्टर आपको जरूर पता होने चाहिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the currency of Liberia? तो लिबरिया कंट्री जो है इसकी करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लिबरियन डॉलर। लिबरियन डॉलर जो है ये करेंसी है लिबरिया कंट्री की। तो ये भी क्वेश्चंस कभी कभार एग्जाम में पूछे जाते हैं कंट्री की कैपिटल और करेंसी के ऊपर। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The 2023 cricket world cup is scheduled to be held in which country? तो दोस्तों 2023 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होने वाला है ये कौन सी कंट्री में होने वाला है? तो इसका आंसर ज़्यादातर आपको पता ही होगा कि 2023 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा वो कौन सी कंट्री में होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिया। तो इंडिया जो है, भारत जो है वो होस्ट करेगा 2023 का क्रिकेट वर्ल्ड कप। तो ये आपको याद रखना है। Which of the following is the longest rail tunnel in India? तो इंडिया का सबसे लंबा रेल टनल जो है वो कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पीर पंजल। पीर पंजल जो है ये इंडिया का सबसे लंबा रेल टनल है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। When is the National Science Day observed? तो नेशनल साइंस डे जो होता है ये कौन सी तारीख को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 28 फरवरी। 28 फरवरी को हर साल नेशनल साइंस डे जो होता है ये ऑब्जर्व किया जाता है या फिर सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। Which among the following is the first bank in India? तो इंडिया का सबसे पहला बैंक जो था वो कौन सा बैंक था? तो हमारा आंसर हो जाएगा Bank of Hindustan. Bank of Hindustan जो था ये सबसे पहला बैंक था इंडिया का। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। The one rupee note was first introduced in India in the year. तो एक रुपए का जो नोट होता है वो पहली बार इंट्रोड्यूस करा गया था इंडिया में कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1917। 1917 में पहली बार इंट्रोड्यूस करा गया था एक रुपए का नोट इंडिया में। तो ये भी याद रखना है आपको। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारे। Which of the following king built Sanchi Stupa? तो सांची स्तूपा जो है ये जो बनवाया गया था ये कौन से किंग के द्वारा बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अशोक। तो अशोक जो थे इनके द्वारा बनवाया गया था सांची स्तूपा। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारे।
Kallanai dam is the first dam of India, it is build in which state? तो कलनाई डैम जो है, जो कि भारत का पहला डैम है, तो ये कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु स्टेट जो है उसका डैम था कलनाई डैम, जो कि भारत का पहला डैम था। तो ये आपको पता होना चाहिए, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया का पहला डैम जो था वो कौन सा डैम था, तो आपका आंसर हो जाएगा कलनाई डैम। तो ये क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।